Hello students, welcome you all on CSE subject wise. बच्चे, हमने PDA का ट्रांजिशन फंक्शन जो रीड किया था वो क्या था? Q cross sigma cross tau goes to Q cross tau star, right. हमने जो ट्रांजिशन फंक्शन रीड किया था PDA का वो क्या था? किसी स्टेट से कुछ इनपुट को रीड किया, top of the stack element को देखा, किसी स्टेट पे गया और स्टैक में कुछ ऑपरेशन परफॉर्म किया। अगर इसी ट्रांजिशन फंक्शन को मैं कुछ और एक्सटेंड करके लिखूं तो क्या होगा बच्चे? किसी स्टेट से कुछ इनपुट सिंबल को रीड किया, अब इनपुट सिंबल क्या हो सकते हैं? ए, बी या जीरो वन। इसमें बच्चे एक और चीज ऐड हो जाएगी हमारी, एप्सिलॉन, राइट। किसी स्टेट से कुछ इनपुट को रीड किया, इनपुट कुछ भी हो सकता है, आपके सिंबल्स हो सकते हैं या एप्सिलॉन हो सकता है, plus top of the stack को देखा, उसके अकॉर्डिंग किसी स्टेट पे गया और स्टैक में कुछ ऑपरेशन परफॉर्म किए, या तो पुश ऑपरेशन या पॉप ऑपरेशन या नो ऑपरेशन, राइट। तो अब हम देखते हैं बच्चे, लास्ट लेक्चर में हमने जो कवर किया था वो ए की पावर एन, बी की power n, n is greater than equal to one से स्टार्ट किया था। अब हम greater than equal to zero के लिए स्टार्ट करेंगे, राइट। अब हमें ये पता है कि अगर आपको इसका डीपीडीए बनाना है, क्योंकि ये लैंग्वेज प्रीफिक्स प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई नहीं करती, ये लैंग्वेज प्रीफिक्स प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई नहीं करती, इसीलिए इसका जो डीपीडीए बनेगा वो फाइनल स्टेट मेथड से ही बनेगा, एम्प्टी स्टैक मेथड हम नहीं बना सकते, राइट। तो अब हमें क्या करना है बच्चे, इसका लॉजिक क्या है? देखो इसमें कौन कौन सी स्ट्रिंग आ सकती है, एप्सिलॉन, फिर ए बी, फिर ए स्क्वायर बी स्क्वायर, फिर A cube B cube, right. Means number of A is equal to number of B होनी चाहिए, जिसमें ए पहले आए बी बाद में आए। इट मीन्स ए की बी के साथ काउंटिंग करनी है, या बी को बी उतने ही आने चाहिए जितने ए आ चुके हैं, राइट। और एप्सिलॉन आ सकता है। तो इस केस में हम क्या करेंगे, हमारा लॉजिक क्या कहेगा बच्चे, अगर, अगर अकेला एप्सिलॉन आया है, इनपुट में अकेला एप्सिलॉन है तो आप उसे फाइनल ले जाओ। बट अगर इनपुट टेप पे एप्सिलॉन के बाद कुछ और भी सिंबल्स आए हैं, क्योंकि एप्सिलॉन आ सकता है बच्चे आपका, एप्सिलॉन के बाद अगर कोई और सिंबल आए हैं तो जितने भी ए आए हैं उनको स्टैक में होल्ड कर लो। क्यों होल्ड कर लो? क्योंकि इनकी ज़रूरत है। क्यों ज़रूरत है? मुझे काउंट करना है कि बी उतने ही होने चाहिए जितने मेरे स्टैक में ए हैं, राइट। तो इसीलिए ए को आप क्या करो, स्टैक में पुश करवा दो, बी आए तो ए को पॉप करो। लॉजिक सेम है, बस कंडीशन यहाँ पे क्योंकि जीरो और ग्रेटर देन जीरो है, इसीलिए इसका फाइनल स्टेट मेथड बनेगा, एम्प्टी स्टैक मेथड नहीं बन सकता, राइट। तो स्टार्ट करते हैं अपनी प्रॉब्लम को। सपोज करो बच्चे, स्टेट क्या है मेरी, Q naught, initial state, right. अब बच्चे आपने क्या किया, अगर ए आया, अगर आपके पास ए आ रहे हैं तो इस टाइम पे स्टैक क्या स्टेटस क्या है आपके पास, स्टैक में सिर्फ और सिर्फ जेड नोट है। तो अब ए आया तो क्योंकि स्ट्रिंग बच्चे ए से ही स्टार्ट हो सकती है, एप्सिलॉन आएगा तो उसको अलग केस में कंसीडर करेंगे, बट क्योंकि इनपुट टेप पे क्या क्या आ सकता है, A A A B B B dollar, right. अगर एप्सिलॉन भी आया तो एप्सिलॉन का केस अलग कंसीडर करेंगे। अब देखो बच्चे, अगर ए आया तो टॉप ऑफ द स्टैक क्या है, जेड नोट, तो आपको क्या करवाना है, स्टैक में इसे पुश करवाना है, तो ए को स्टैक में आपने पुश करवा दिया। अब बच्चे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि आप गेट में या कहीं पे भी या बुक्स में बहुत अलग नोटेशंस भी देख सकते हो। यहाँ एप्सिलॉन होगा, यहाँ जेड नोट होगा, एप्सिलॉन जेड नोट लिखा होगा बच्चे, या जेड नोट लिखा होगा, राइट। ऐसा भी हो सकता है यहाँ ए जेड नोट लिखा है तो ए की जगह हम एक्स को पुश करवा रहे हैं। इट मीन्स बच्चे एलिमेंट क्या लिख रहे हो आप वो मैटर नहीं करता है हमारे लिए। आप एलिमेंट क्या लिख रहे हो, सिर्फ मैटर क्या चीज़ करती है, ये लास्ट पॉइंट, ये ध्यान से रखना। हो सकता है इसमें सिर्फ जेड नोट हो, हाँ अगर यहाँ एप्सिलॉन है तो वो पॉप हो रहा है, जेड नोट है तो पुश ऑपरेशन हो रहा है, ये ध्यान रखना। अलग अलग बुक्स में इतने कॉम्प्लिकेटेड बच्चे हैं कि आपको समझ में नहीं आएंगे, ऑलरेडी गेट में भी ये प्रॉब्लम आ चुकी है, तो आपको ध्यान रखना होगा। अब उसके बाद बच्चे ए आया, अब इनपुट फिर से क्या आया हमारे पास, फर्स्ट ए आया, जैसे ही आपने ए में स्टैक, स्टैक में ए को पुश करवा दिया। सेकंड ए आया, इस time top of the stack क्या है, ए आया, ए है, ए आया, top of the stack A था, तो आपने क्या किया, अगेन पुश ऑपरेशन परफॉर्म किया, तो ए को यहाँ पे पुश ऑपरेशन परफॉर्म कर दिया। फिर से ए आया, टॉप ऑफ द स्टैक क्या है, ए आया, top of the stack A है, तो डबल ए, इट मीन्स ए पे ए को और पुश ऑपरेशन परफॉर्म कर दिया। दोबारा से नहीं लिखोगे बच्चे, राइट। नेक्स्ट, अब बी आया, जैसे ही बी आए, जैसे ही बी आए बच्चे, अब आपको क्या करना है, काउंटिंग स्टार्ट कर देनी है, तो ए को पॉप कर दो। बी आए, top of the stack A है, तो आपको क्या करना है, पॉप करना है। तो आप चले गए क्यू वन स्टेट पे। बच्चे लास्ट लेक्चर में हमने ये चीज़ डिस्कस नहीं की थी कि हम स्टेट क्यों चेंज कर रहे हैं, इस लेक्चर में हम उसको कंप्लीट डिस्कस करेंगे।
अब बच्चे ये ए पॉप हो गया इस बी के लिए, नेक्स्ट बी आया, टॉप ऑफ द स्टैक क्या है, क्योंकि ये तो पॉप हो चुका है तो top of the stack next ये ए है, इट मीन्स बी को ए के साथ काउंट करना है। तो फिर से बच्चे आप क्या करो, बी आया, top of the stack A है तो उसको भी पॉप कर दो, ये भी पॉप हो गया बच्चे। नेक्स्ट रीड राइटर हेडर आगे मूव किया, नेक्स्ट बी को देखा, उस time top of the stack क्या है, ए है, तो बी देखा top of the stack A है तो उसे भी पॉप कर दिया, राइट। अब क्या आया बच्चे, dollar, dollar on Z naught. अब आपको क्या करना है बच्चे, जब डॉलर आया top of the stack Z naught है, आप इसे पॉप करना चाहते हो पॉप कर सकते हो, यहाँ पे आप नहीं करना चाहते नहीं करो, एक ही बात है बच्चे, क्योंकि हमें जब अगर मैं फाइनल स्टेट मेथड यूज कर रहा हूँ तो हमें स्टैक बॉदर नहीं करना कि वो एम्प्टी हुआ है या नहीं हुआ, राइट। अब देखो बच्चे एप्सिलॉन को क्या करेंगे, अगर एप्सिलॉन आ जाता है इनपुट स्ट्रिंग में, जस्ट एक एप्सिलॉन स्ट्रिंग है बच्चे, एप्सिलॉन स्ट्रिंग है तो आपका उस टाइम स्टैक पे क्या होगा, जेड नोट होगा, तो जेड नोट को आप जेड नोट ही रखो, राइट। तो ये है बच्चे आपका final state method for language L is equal to A की पावर एन बी की power N, N is greater than equal to zero. अब आप इसके ट्रांजिशन फंक्शन लिख सकते हो। अब हम डिस्कस करते हैं कि हम स्टेट चेंज क्यों करते हैं, राइट। हम स्टेट चेंज क्यों करते हैं ये समझने की बात है बच्चे। हमारी लास्ट लेक्चर में जो हमारा एग्जांपल था बच्चे वो था ए की पावर एन बी की power n, n is greater than equal to one. इसे समझने की कोशिश करो। सेम लॉजिक था बच्चे, मिनिमम स्ट्रिंग ए बी होगी तो ए आया स्टैक में पुश किया, बी आया स्टैक में से ए को पॉप किया, हर एक बी के लिए, क्योंकि एक बी को एक ए के साथ काउंट करना है। अब देखो बच्चे, हमारा जो हमने लास्ट, लास्ट वीडियो में जो ट्रांजिशन फंक्शन दिए थे बच्चे वो ये थे, ए आया ए जेड नोट तो ए जेड नोट, फिर बच्चे स्टैक में ए चला गया तो फिर से ए आया तो ए ऑन ए, फिर कितने भी ए आते जाएं आपने यहाँ पे स्टैक में पुश करवाया है। फिर बी पे ए आया तो आपने पॉप करवाया, फिर वापिस से बच्चे बी में ए आया तो आपने पॉप करवाया, फिर बच्चे जब डॉलर आया स्टैक में जेड नोट था तो आपने पॉप करवा दिया और एम्प्टी स्टैक मेथड यूज किया। ये मेरी क्यू वन स्टेट थी, ये क्यू टू स्टेट थी, राइट। अब देखो बच्चे आपने स्टेट क्यों अलग की, अगर नहीं करते तो दिक्कत क्या आती, इसे भी समझना जरूरी है। अब हम क्या बात कर रहे हैं बच्चे, ये सारे फंक्शन को मैं एक ही स्टेट पे मेंशन कर रहा हूँ, क्यू वन पे। ध्यान से देखना बच्चे, अगर ये लॉजिक आपको समझ में आ जाता है तो हमारे लिए PDA समझना बहुत ही इजी होगा। आपने क्या किया, सबसे पहले ए जेड नॉट आया तो ए जेड नॉट, राइट। फिर बच्चे ए पे ए आया तो स्टैक में अगेन ए को पुश करवा दिया। फिर बच्चे बी पे ए आया तो आपने पॉप करवा दिया, ये चलता रहा, ये सेम चीज़ बार बार। फिर बच्चे डॉलर ऑन जेड नोट आया तो आपने पॉप करवा दिया और स्टैक एम्प्टी हो गया, राइट।
अब देखो बच्चे रीजन क्या है, ये रॉन्ग क्यों है। सपोज करो बच्चे एक स्ट्रिंग है A A A B B B dollar, तो क्या ये स्ट्रिंग एक्सेप्ट हो रही है, हमें इसे समझने की ज़रूरत है। अब देखो बच्चे इनिशियली जेड नोट है आपके पास। अब देखो इनपुट क्या आया, Z naught on A, A on Z naught, A Z naught, stack में पुश करवा दिया आपने। फिर next A, A on A, A on A, again stack में पुश करवा दिया। Next A, A on A, again stack में पुश करवा दिया, राइट। अब B on A, B on A pop किया आपने। Next B on A again pop किया। Next B on A again pop किया। फिर बच्चे dollar on Z naught pop किया। तो ये तो राइट है, बट दिक्कत कहाँ आ जाती है बच्चे, सपोज करो आपका इनपुट सिंबल है A B A B dollar, input जो आया आपके पास वो है A B A B dollar. तो इस केस में हमारे साथ क्या प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि ये इनपुट मेरी लैंग्वेज से बिलोंग नहीं करता, तो PDA का काम है इसे रिजेक्ट करना। तो अब क्या होगा बच्चे, अब ए आया बच्चे, A on Z naught, A on Z naught stack में ए को पुश करवाया। फिर बच्चे B on A, B on A इसे पॉप करवा दिया, तो स्टैक में अब कुछ भी नहीं है, सिर्फ जेड नोट है। फिर वापस से ए आया, A on A on top of the stack Z naught है, क्योंकि ये तो पॉप हो चुका है बच्चे, ए ऑन जेड नोट, फिर से ए आया, फिर बच्चे आपका बी आया, B B on A, B on A आपने पॉप करवाया। फिर आया बच्चे dollar on Z naught, dollar on Z naught, इसे भी आपने पॉप करवा दिया। It means empty stack method से यहाँ स्टैक एम्प्टी हो रहा है, तो आपकी ये स्ट्रिंग भी एक्सेप्ट हो रही है, बट ये स्ट्रिंग तो मेरी लैंग्वेज में बिलोंग ही नहीं करती, तो ये एक्सेप्ट क्यों हो रही है? इसी वजह से, क्योंकि हमने सारी फंक्शनैलिटी को एक ही स्टेट पे मेंशन किया है। जब भी बच्चे कुछ टास्क, अलग टास्क स्टार्ट करना हो आपको, तो आपको एक स्टेट चेंज करनी ही होगी, अदरवाइज मिस्टेक होने के चांसेस हैं बच्चे। हो सकता है वो आपका PDA कुछ रॉन्ग स्ट्रिंग को भी एक्सेप्ट करे। आ रहा है बच्चे समझ में? तो इसीलिए बच्चे आपको क्या करना है, जब भी काउंटिंग स्टार्ट करने जा रहे हो तो उसको अलग स्टेट पे जाके ही करो, राइट। तो ये रीजन था बच्चे, आपको ध्यान रखना है। अगर कोई डाउट हो प्लीज़ आप मैसेज करें। मिलते हैं कुछ और पीडीएस के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.